तो ये गाइस highlander के White sneakers और ये गाइस Sparx के S M seven three four white sneakers. अब ये जो दोनों स्नीकर्स है गाइस ये बहुत ही बढ़िया है दिखने में, ओवरऑल लुक्स वाइज भी ये जो स्नीकर्स है वो बहुत बढ़िया लगता है। काफ़ी सारे लोगों को ये कंफ्यूजन है कि इन स्नीकर्स को बाय करना चाहिए या फिर ये Sparx के जो स्नीकर्स है इनको बाय करना चाहिए। तो इस वीडियो में गाइस डिटेल में मैं इन दोनों स्नीकर्स का जो कंपैरिजन है वो करने वाला हूँ और वीडियो के एंड तक गाइस ये बता दूंगा कि इस स्नीकर को बाय करना चाहिए या फिर इस स्नीकर्स को बाय करना चाहिए। तो चलिए गाइस करते हैं इन दोनों का कंपेरिजन। तो सबसे पहले गाइस हम इन दोनों स्नीकर्स के आउटर सोल का जो कंपैरिजन है वो करते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और उससे जो ड्यूरेबिलिटी है वो भी बढ़ती है स्नीकर्स की। तो अगर Sparx की बात की जाए गाइस तो यहाँ पे जो है वो आउटर सोल में पीवीसी मटेरियल का जो यूज़ है वो किया हुआ है और यहाँ पे गाइस हमें काफ़ी सारे जो पैटर्न्स है वो भी देखने को मिल जाते हैं, जिससे आपको अच्छी खासी जो ग्रिप है वो मिल जाएगी इन स्नीकर्स में। अगर वही अगर हम highlander की बात करते हैं तो यहाँ पे गाइस जो रबर मटेरियल का यूज़ है वो किया हुआ है आउटर सोल में, जो कि बहुत बढ़िया बात है। रबर मटेरियल इस प्राइस पॉइंट पे काफ़ी कम मिलता है, मेनली हमें ईवा सोल या फिर पीवीसी मटेरियल जो है वो देखने को मिलता है, तो इसमें रबर का यूज़ किया है। बट यहाँ पे अगर हम देखते हैं गाइस तो जो पैटर्न है वो बहुत ही कम है, एकदम हल्की सी जो लाइन्स है वो देखने को मिलती है। तो हो सकता है गाइस कि इससे जो है वो आपको ग्रिपिंग में थोड़ा बहुत आगे जाके जो है वो प्रॉब्लम हो सकता है। तो ओवरऑल गाइस सोल तो दोनों के अच्छे हैं, बट यहाँ पे आपको ग्रिपिंग में थोड़ा बहुत जो है वो प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है highlander में। बट Sparx में ऐसा नहीं है, यहाँ पे काफ़ी सारे पैटर्न्स है जिसकी वजह से आपको बढ़िया सी जो ग्रिप है वो मिल जाएगी। अगर दोनों स्नीकर्स के अपर मटेरियल के बारे में बात की जाए गाइस तो दोनों स्नीकर्स में जो सिंथेटिक लेदर का यूज़ है वो किया हुआ है और गाइस इनकी जो क्वालिटी है वो भी बहुत बढ़िया है और हल्का सा जो कुशनी इफेक्ट है गाइस ये दोनों स्नीकर्स में आपको देखने को मिलेगा पूरे मटेरियल में। और इसमें गाइस अपर मटेरियल में हल्के से जो डॉटेड पैटर्न्स है वो आपको देखने को मिलेंगे। और वही अगर हम highlander में देखते हैं तो गाइस पूरा प्लेन जो है वो रखा गया है, जिससे ओवरऑल जो लुक है वो बहुत बढ़िया आता है। कंफर्ट के बारे में बात की जाए गाइस तो दोनों के जो इनर सोल है वो अच्छी क्वालिटी के और यहाँ पे आपको अच्छा खासा जो कुशन है वो देखने को मिल जाएगा। और साइड में भी हमें यहाँ पे Sparx में भी अच्छा खासा जो कुशन है वो देखने को मिल जाता है। वही अगर हम highlander के स्नीकर्स देखते हैं तो यहाँ पे भी गाइस हमें साइड में अच्छा खासा जो कुशन है वो देखने को मिल जाता है, जिससे गाइस पहनने के बाद आपको ओवरऑल दोनों जो स्नीकर्स है वो कंफर्टेबल लगने वाले हैं। अब बात करते हैं गाइस दोनों स्नीकर्स के लेसेस की क्वालिटी के ऊपर। तो जो Sparx के लेसेस है गाइस वो मुझे उतने अच्छे नहीं लगे। वही अगर highlander के लेसेस के बारे में बात की जाए गाइस तो इनकी जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है एज कंपेयर टू Sparx के लेसेस। दोनों शूज़ में गाइस हमें लेसेस के ऊपर जो कैप्स है वो देखने को मिल जाती है, बट इसके लेसेस की जो क्वालिटी है वो उतनी अच्छी नहीं है। बट इसके जो लेसेस है वो थोड़े थिक भी आपको देखने को मिलेंगे। वही इनकी जो क्वालिटी है लेसेस की वो भी ज़्यादा अच्छी है एज कंपेयर टू Sparx. तो अब दोनों स्नीकर्स का जो वेट है वो भी हम एक बार कंपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें Sparx का वेट देखने को मिल रहा है 364 ग्राम्स, वही हमें यहाँ पे highlander का जो वेट है वो देखने को मिल रहा है 377 ग्राम्स। तो एज सच बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों के वेट में, और वेट में दोनों में एज सच आपको कोई भी जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगा। अब कंपेयर करते हैं इस दोनों स्नीकर्स के लुक्स को। तो लुक्स वाइज गाइस दोनों जो स्नीकर्स है वो बहुत बढ़िया है, बट मुझे गाइस लुक्स वाइज ये जो स्नीकर्स है जो highlander के स्नीकर्स है वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब क्यों? क्योंकि इन स्नीकर्स पे गाइस कोई भी जो ब्रांडिंग है वो नहीं की हुई है, बस स्टिचिंग के जो पैटर्न्स है वो देखने को मिलते हैं और फ्रंट में राउंडेड सा जो टो है वो देखने को मिलता है, जिससे ओवरऑल इन स्नीकर्स का जो लुक है वो ज़्यादा अच्छा आता है। वही अगर हम Sparx के स्नीकर्स देखते हैं तो यहाँ पे हमें अच्छी खासी जो ब्रांडिंग वगैरह वो देखने को मिलती है। वही टॉप में हमें डॉटेड पैटर्न्स देखने को मिलते हैं, जिससे लुक तो अच्छा आता है, बट अगर हम कंपेयर करते हैं तो मुझे Highlander का जो लुक है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। आपको कौन सा अच्छा लगा कमेंट्स में ज़रूर बता देना। अगर दोनों की प्राइस को अगर हम कंपेयर करते गए तो मेनली जो Highlander के स्नीकर्स है वो आपको कम प्राइस में देखने को मिल सकते हैं as compare to Sparx. Mainly इनके ऊपर काफ़ी सेल चलता है तो छः सौ, साढ़े छः सौ, सात सौ के आसपास ये जो स्नीकर्स है ये देखने को मिल सकते हैं। बट जब प्राइस हाई रहते तो नौ सौ के आसपास भी ये जो स्नीकर्स है वो गाइस जाते हैं। वही अगर स्पार्क्स की बात की जाए गाइस तो इनकी जो प्राइस है वो आठ सौ, साढ़े आठ सौ के बीच में जो है वो फ्लक्चुएट होती रहती है और सेल में हो सकता है गाइस कि इनकी जो प्राइस है वो और भी कम हो जाए। इन स्नीकर्स को गाइस मैंने जो है वो हज़ार रुपये के आसपास जो है वो बाय किया था उस टाइम पे, क्योंकि बहुत पहले मैंने ये जो स्नीकर्स है वो बाय किए थे और जनरली मैं इन स्नीकर्स का जो यूज़ है वो भी करता हूँ, इसलिए आप देख सकते हो गाइस हल्का सा ये जो डिम कलर है वो आपको देखने को मिलेगा। जब मैंने इनको बाय किया था तब एकदम वाइट थे, बट हल्का सा यूज़ मतलब यूज़ करते करते जो है वो हल्का सा जो कलर है वो डिम हो जाता है, बट ऐसा जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगा, ठीक है। तो ये है गाइस दोनों का प्राइस। तो ये था गाइस इन दोनों स्नीकर्स का कंपैरिजन। अब गाइस मैं आपको कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें बताता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि कौन से स्नीकर्स को आपको जो है वो बाय करना चाहिए। तो इसके बारे में मैं बात करता हूँ। तो इनको गाइस जो है वो मैं पर्सनली भी यूज़ करता हूँ और यहाँ पे मुझे दो चीज़ ऐसी लगी है जिनके वजह से हो सकता है कि आपका जो डिसीजन है वो चेंज हो जाए। सबसे पहली बात गाइस कि अगर आप इनको बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो तो यहाँ पे गाइस आपको जो क्रीजेस मतलब जो लाइंस है वो देखने को मिल जाएगी अपर मटेरियल में, जिसकी वजह से गाइस जो लुक है वो थोड़ा बहुत अच्छा नहीं लगता है। फ्रंट में यहाँ पे आपको लाइन्स लाइन्स जो है वो देखने को मिल जाएगी अगर आप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो तो। एंड सेकेंड चीज़ है गाइस वो है इनकी ग्रिप। तो ग्रिप में गाइस यहाँ पे हल्की से जो लाइन्स है वही दी हुई है और अगर आप इनको ज़्यादा यूज़ करते हो तो जो लाइन्स है वो घिस जाती है और पूरा जो प्लेन है गाइस ये हो जाता है, जिसकी वजह से आपको ग्रिपिंग में जो है वो प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये दो चीज़ें गाइस मुझे इनकी जो है वो डिसएडवांटेज लगी। बाकी लुक्स वाइज जो मटीरियल है, लेसेस है, वो सारी जो चीज़ें है वो बहुत बढ़िया है इन स्नीकर्स की। बस जो क्रीजेस है और जो ग्रिप है उसकी वजह से थोड़ा बहुत जो प्रॉब्लम है वो हो सकता है। बाकी सारी जो चीज़ें इन स्नीकर्स की वो बहुत अच्छी है। वही अगर स्पार्क्स की बात की जाए तो यहाँ पे गाइस ग्रिप्स में जो है वो काफ़ी सारे पैटर्न्स दिए हुए हैं और ये जो पैटर्न्स है वो इजीली नहीं घसते हैं, जिसकी वजह से ग्रिपिंग में आपको कोई भी जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगा। वही अगर क्रीजेस के बारे में बात की जाए गाइस तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे क्रीजेस की आपको कोई भी जो प्रॉब्लम है वो आएंगे, ठीक है। तो इसमें ऐसे प्रॉब्लम्स आने के जो चांसेस है वो मुझे कम लगता है। बाकी दोनों जो स्नीकर्स है गाइस वो बहुत ही अच्छे हैं। अब गाइस ये स्नीकर्स बाय करना चाहिए या फिर ये, तो देखो गाइस प्राइस का आपको जो डिफरेंस है वो देखने को मिलेगा दोनों स्नीकर्स में। तो अगर आपका जो बजट है वो कम है और अगर आपको ये जो स्नीकर्स है वो 500-600 के रेंज में मिल रहा है तो मैं बोलूँगा कि बिल्कुल आप इन स्नीकर्स के लिए जो है वो जा सकते हो। वही अगर आपका जो बजट है वो थोड़ा ज़्यादा है और आप और एक अच्छा जो स्नीकर्स है वो बाय करना चाहते हो तो आप इन स्नीकर्स के लिए जो है वो जा सकते हो। और एक चीज़ आप याद रख सकते हो कि अगर आपको डेली यूज़ करना है स्नीकर्स को, मतलब आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो और आप रोज़ ही जो स्नीकर्स है उनका यूज़ करने वाले हो, तो मैं आपको बोलूँगा कि ज़रूर आप इनके लिए जो है वो जा सकते हो, क्योंकि ये मुझे जो है वो इनके कंपेयर में ज़्यादा जो ड्यूरेबल है वो लगते हैं और इनकी जो ग्रिपिंग वगैरह है वो ज़्यादा अच्छी हो सकती है। वही अगर आप ओकेजनली पहनना चाहते हो स्नीकर्स और जो लुक है वो एकदम अच्छा आना चाहिए तो आप इन स्नीकर्स को जो है वो बाय कर सकते हो, ठीक है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान में रख के इन स्नीकर्स में से कोई भी एक जो स्नीकर है वो बाय कर सकते हो। मुझे तो दोनों जो स्नीकर्स है वो अच्छे लगते हैं, बट लुक वाइज ये ज़्यादा अच्छा है एंड ड्यूरेबिलिटी वाइज ये जो स्नीकर्स है वो ज़्यादा अच्छे है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, होप सो आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड ऐसी वीडियोस के लिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट्स में ये भी बता देना कि आने वाली वीडियोस में आपको कौन से स्नीकर्स या फिर शूज़ का जो कंपैरिजन है वो देखना है, तो उनके ऊपर भी गाइस जल्दी जो वीडियो है वो मैं अपलोड कर दूंगा।